हाय फ्रेंड्स, Poonam's kitchen में आपका स्वागत है और आज मैं लेकर आई हूँ गणेश जी की फेवरेट मोदक की रेसिपी। ये मोदक को हम सूजी और बेसन से बनाएंगे। ये मोदक को हम बिना मिल्क पाउडर, बिना खोए से बनाएंगे, लेकिन फिर भी इतने स्वादिष्ट बनते हैं कि मुंह में डालते ही घुलने लगते हैं और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए बेसन और सूजी की इस मोदक की रेसिपी को शुरू करते हैं। मोदक बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है दो टेबलस्पून बारीक कटे हुए काजू, दो टेबलस्पून बारीक कटे हुए बादाम और दो टेबलस्पून बारीक कटे हुए पिस्ता। और लिया है एक कटोरी बेसन, आधी कटोरी बारीक वाली सूजी और आधी कटोरी desiccicated coconut. और लिया है डेढ़ सौ ग्राम चीनी और 200 सौ एम एल दूध। सभी चीज़ों की क्वांटिटी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां से चेक कर सकते हैं। और लिया है 100 एम एल या आधा कप घी। अब एक कढ़ाई को हम लो फ्लेम में गर्म होने रखेंगे और उसमें डालेंगे दो टीस्पून घी। घी को पहले गर्म होने देंगे और उसमें डालेंगे कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। अब हमें ड्राई फ्रूट्स को दो मिनट के लिए लो फ्लेम में भून लेना है। इसे हमें लगातार चलाते हुए भूनना है। जब ड्राई फ्रूट्स में हल्का सा कलर आ जाएगा तब समझ जाइए कि ये ड्राई फ्रूट्स भून गए हैं। तब हम इन्हें उतार लेंगे। तो ये देखिए ड्राई फ्रूट्स में हल्का सा कलर दिखाई दे रहा है। तो अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम उसी कढ़ाई में बचा हुआ घी ऐड कर देंगे और उसमें सूजी डाल देंगे। तो अब सूजी को हम लो टू मीडियम फ्लेम में दो मिनट के लिए भून लेंगे। सूजी को भुनने में ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए हमने इसे पहले डाला है। तो दो मिनट बाद सूजी भुन गई है। अब हम इसमें बेसन ऐड कर देंगे। अब बेसन को भी हमें लो टू मीडियम फ्लेम में आठ से दस मिनट तक भूनना है। बेसन को हमें तब तक लगातार चलाते हुए भूनना है जब तक बेसन में हल्का सा बादामी कलर ना आ जाए और इसका घी रिलीज़ ना हो, तब तक हमें इसे भूनते रहना है। फ्लेम को हमें लो ही रखना है, तभी बेसन अच्छे से भुनेगा। तो आप देख सकते हैं धीरे-धीरे बेसन इकट्ठा हो रहा है और इसका घी रिलीज़ हो रहा है। तो बेसन को हमें बहुत ही पेशेंस के साथ में भूनना है क्योंकि असली मेहनत यही है। बेसन को मैंने यहाँ आठ से दस मिनट तक भून लिया है और आप देख सकते हैं बेसन का कलर हल्का बादामी हो गया है। इसका मतलब बेसन अच्छी तरह से भुन गया है और इसका घी भी रिलीज़ होता दिखाई दे रहा है। तो अब हम इसमें desiccicated coconut ऐड कर देंगे। अब नारियल को भी हमें बेसन के साथ एक से दो मिनट तक भून लेना है। अब नारियल को भी हमने दो मिनट तक भून लिया है। अब हम इसमें एक कटोरी दूध ऐड कर देंगे और साथ में चीनी को भी ऐड कर देंगे।
अब इसे हम मिक्स कर देंगे। आप देखेंगे कि दूध बहुत जल्दी जल्दी ड्राई होते जा रहा है। तो इसके बाद हम इसमें एक टीस्पून इलायची पाउडर ऐड करेंगे और इसके साथ दो teaspoon yellow food colour add करेंगे। दो चुटकी येलो कलर को मैंने दो टीस्पून पानी में घोल के डाला है। कलर पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं डो बहुत ज़्यादा सख्त लग रहा है और सूजी भी पूरी तरह से पकी नहीं है। तो मैं इसे पकाने के लिए एक कप पानी ऐड करूँगी। पानी के बदले आप इसमें एक कप दूध भी डाल सकते हैं। तो अब आप देख सकते हैं सूजी और बेसन के मिक्सचर ने पानी को भी पूरी तरह से एब्जॉर्ब कर लिया है और ये एक डो की तरह बन गया है। तो ये देखिए, इसी तरह का टेक्सचर चाहिए हमें मोदक बनाने के लिए। तो मिक्सचर बनके तैयार हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। अब इन्हें हम डो में अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। अब हम इस मिक्सचर को एक प्लेट में डाल देंगे। इस मिक्सचर को हमें थोड़ा ठंडा करना है, लेकिन इसे पूरा ठंडा नहीं करना है। अब हम मोदक बनाने के लिए इस तरीके का सांचा या मोल्ड लेंगे। ये मोल्ड मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाते हैं। अब मोल्ड के अंदर की तरफ हम घी लगा देंगे और इसके अंदर मोदक का मिक्सचर डालेंगे। दोनों तरफ हम थोड़ा-थोड़ा मिक्सचर डालेंगे और उंगलियों से उसे प्रेस करेंगे। अब इसे हम बंद कर देंगे। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं जितना भी एक्स्ट्रा मिक्सचर था वो मोल्ड से बाहर निकल आया है। तो एक्स्ट्रा मिक्सचर को हटा देंगे और अब हम मोल्ड को खोलेंगे। तो ये देखिए कितना प्यारा मोदक बनके तैयार हुआ है और मोल्ड में से भी कितने आसानी से निकल गया है। लग रहा है ना बहुत टेस्टी, और ये सच में बहुत टेस्टी है। इसे अब हम प्लेट में रखेंगे और बाकी के मोदक भी इसी तरह से बना लेंगे। मोल्ड से इसे बनाना बहुत आसान है, लेकिन अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो इसे हाथों से मोदक का शेप आप दे सकते हैं। तो ये लीजिए, दूसरा मोदक भी बनके तैयार है और ये भी बहुत ही सुंदर बना है। इस मोदक की खास बात यह है कि इसे हमने बिना मिल्क पाउडर और बिना मावे के बनाया है, फिर भी इसमें मावे जैसा टेस्ट आता है। तो फ्रेंड्स, इस गणेश उत्सव में इस मोदक की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये बेसन और suji ke modak गणेश जी को और आपको बहुत पसंद आएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये बेसन और suji ke modak की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अभी तक मेरे चैनल Poonam's kitchen को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।